हलो दोस्तो आप सब का स्वागत है आपके अपने चैनल में दोस्तो आज मैं आप सब के लिए बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेक्याई हूँ आज मैं बताने वाली हूँ कि रात में करें ये जरूरी काम और मुटापे को करें जल्द से जल्द खद्म दोस्तो आज मैं आप सबको कुछ ऐसे नुस्के बताऊंगी जिसके इस्तिमाल से आप बहुत जल्द अपने वेट को लॉस कर सकते हैं बस चार ऐसे काम जिसके उपयोग से आप अगले दिन सुबह अपने आपको पतला कर सकते हैं दोस्तो अगर आप रोजाना रात में अपने खाने में हरी मिर्च का उपयोग करते हैं तो इससे आप बहुत जल्द अपने वेट को लॉस कर सकते हैं यानि रात के भोजन में हरी मिर्च का जादा से जादा उप्योग ऐसा करने से आप बहुत जल्द मुटापे को खद्म कर सकते हैं क्योंकि ये आपके शरीर के चर्वी को गला देता है जिसकी वज़े से आप बहुत जल्द पतले हो जाते हैं रात को सोने से पहले ग्रीन टी का इस्तमाल करें अगर आप रात में सोने से पहले खाने के बाद ग्रीन टी का इस्तमाल करते हैं तो इससे आप बहुत जल्द अपने वेट को लॉस कर सकते हैं साथ ही इससे आपकी तवचा भी निखर जाती है इसके इलावा शक्कर और स्टार्ज का स्तमाल ना करें इसमें प्रचूर मात्रा में कार्ब्स होता है जो आपके शरीर में चर्बी को बढ़ाता है जिसकी वज़े से आप बहुत जादा मोटे हो जाते हैं दोस्तो अगर आप रात में शक्कर या starch का इस्तमाल करते हैं तो इससे आप अपने मुटापे को और बढ़ाते हैं ना की कम करते हैं though इसलिए आप रात में शक्कर यह यह स्टार्ज का इस्तमाल ना करें और आप बहुत जल्त पतले भी हो सकते हैं जोस्तों शक्कर और स्टार्ज के इस्तिमाल से आपके शरीर में इंसुलीन नामक तत्व बढ़ जाता है। इंसुलीन हमारे शरीर में मुख्य fat storage हार्मन होता है, इंसुलीन की मात्रा कम होने से fat burn होता है, लेकिन अगर हम रात में शक्कर एवम starch का इस्तमाल करते हैं, तो इससे इंसुलीन का मात्रा बढ़ जाता है और हम में मुटापे का सामना करना पड़ता है, इसके इलावा और बह पूर नींद लेते हैं तो इससे आप बहुत चल्द मोटापे को घटा सकते हैं दोस्तों याद रखे सोने से पहले ध्यान करें या फिर सुकून भरा संगीत सुने ऐसा करने से आपका शरीर बहुत अच्छा काम करता है और आप अपने शरीर के चर्वी को कम भी कर सकते हैं दो से आपके हार्मन कम हो जाते हैं जिससे आपको बार-बार भूग नहीं लगता और इसकी वज़े से आप अपने शरीर में अतिरिक्त फैट नहीं लेते अतिरिक्त भोजन नहीं करते और आप बहुत जल्द मोटापे से चुटकारा पाते हैं तो दोस्तों इन चार उपायों क हुआ को अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है लाइक करए कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पोछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंद रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, हम फिर मिलेंगे, आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन, मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं, तब तक के लिए फिट रहें, हल्दी रहें, खुश रहें, थैंक यू